Hello everyone, my name is Meet and you are watching Technical Government Job All Over India YouTube channel. So आज हम बात करने वाले हैं इस मंथ की लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में, जहां पे हम पाँच से छः नोटिफिकेशन कवर करने वाले हैं। वन बाय वन आपको बताऊंगी कौन से डिपार्टमेंट का है, क्या क्या वैकेंसीज यहाँ पे आउट हुई हैं, पोस्ट वाइज क्या क्या एलिजिबिलिटी मांगी गई है, कैसे आपके यहाँ सिलेक्शन एंड ज्वाइनिंग होने वाली है। सबसे अच्छी बात यह है कि ये ऑल इंडिया कैंडिडेट के लिए नोटिफिकेशन आ गई हैं। ऑल इंडिया से आप अप्लाई कर सकते हैं, चाहे कोई विलेज है, चाहे कोई डिस्ट्रिक्ट है, टाउन है। इसलिए मैं आपको हमेशा बोलती हूँ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना, क्योंकि कोई भी लेटेस्ट अपडेट आता है सबसे पहले मैं आपके लिए लेकर आती हूँ, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक करना, ताकि इसके बाद कोई भी नया नोटिफिकेशन आएगा उसकी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगी। और ये जो वैकेंसीज आउट गई हैं, जो मैंने आपको बताया पाँच से छः अलग अलग नोटिफिकेशन आए हुए हैं, यहाँ पे आप ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं, मेल फीमेल दोनों ही। जॉब लोकेशन भी आपकी अक्रॉस इंडिया है। हर एक क्वालिफिकेशन वाइज वैकेंसीज है जो यहाँ पे रिलीज हुई है। हर चीज़ को वन बाय वन कवर करते जाएंगे, एक एक नोटिफिकेशन का डिटेल में आपको समझाने वाली हूँ, ठीक है। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, वीडियो का हर पार्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। प्यारा सा लाइक जरूर कर देना, आपका एक लाइक मोटिवेट करता है आपके लिए नए नए अपडेट लेकर आने का। और आप सोशल मीडिया में डेफिनेटली होंगे, किसी ना किसी ग्रुप में आप ऐड जरूर होंगे, तो अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आपने शेयर भी जरूर करना है, ताकि आपके फ्रेंड्स भी इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर पाए। ज़्यादा टाइम ही लेंगे, सीधा बात करेंगे लेटेस्ट आई हुई वैकेंसीज के बारे में, कैसे अप्लाई करना है, एक एक नोटिफिकेशन के लिए हम बात यहाँ पे करने वाले हैं। इसके अलावा और जो लेटेस्ट वैकेंसीज आती है हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.clory.com, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ पे मैं सबसे पहले अपडेट कर देती हूँ, क्योंकि वीडियो आने में थोड़ा टाइम लग जाता है। तो हमारी साइट पे विजिट करके इसके अलावा जो वैकेंसीज आई है आप उसको डेली बेसिस पे चेक कर सकते हैं। सीधा गूगल पे टाइप कर लेना, पहले नंबर पे साइट मिल जाएगी, कोई प्रॉब्लम भी आपको फेस नहीं करनी पड़ेगी। एक और आपके लिए गुड न्यूज़ है, बताना चाहती हूँ, लेटेस्ट वैकेंसीज आ गई हैं। एक आ चुका है नोटिफिकेशन अमेजोन की तरफ से और एक नोटिफिकेशन रेलवे की तरफ से बिल्कुल नई वैकेंसीज का आया है। तो ये दोनों वीडियोस आ रही है हमारे सेकंड यूट्यूब चैनल मीत शर्मा पे। यूट्यूब में जाके लिखना मीत शर्मा चैनल, ये आपको चैनल मिल जाएगा। यहाँ पे लेटेस्ट वैकेंसीज को आप चेक करके अप्लाई कर सकते हैं। ज़्यादा टाइम ही नहीं, सीधा बात करेंगे लेटेस्ट वैकेंसीज के बारे में, जहाँ पे पाँच से छः नोटिफिकेशन कवर करने वाले हैं। पहले पहले नोटिफिकेशन से स्टार्ट करेंगे, कौन सा डिपार्टमेंट है, वैकेंसी कौन कौन सी है, सिलेक्शन कैसे होनी है, ठीक है, क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है, हर चीज़ को डिटेल में कवर करते जाएंगे। वीडियो को एंड तक जरूर देखना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना, ठीक है। सबसे पहले हम पहले नोटिफिकेशन के बारे में बात करें। यहाँ पे ये जो रिलीज हो चुका है एसबीआई, मतलब स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से नोटिफिकेशन आया है, जहाँ पे all India candidate invited apply कर सकते हैं, मेल फीमेल दोनों ही। जॉब लोकेशन आपके घर पे पास मिलने वाली है, ठीक है। यहाँ पे देखिए सारी चीज़ें लिखी हुई है। अप्लाई मोड जो है आपका वो ऑनलाइन है, ऑनलाइन ही अप्लाई करना है, कोई भी अदर मोड नहीं है यहाँ पे अप्लाई करने का। तो ये सारी चीज़ें आपको देख के इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई करना है। यहाँ पे वैकेंसीज के बारे में बात करें, सबसे पहले यहाँ पे जो पोस्ट है, ठीक है, वो है आपकी मैनेजर की, ठीक है। यहाँ पे ऑल इंडिया से मेल फीमेल दोनों की वैकेंसीज आई है, आप अप्लाई जरूर करना, जिसके लिए sixty three thousand eight forty per month salary है। उसके बाद असिस्टेंट मैनेजर सिक्योरिटी एनालिस्ट की है, जिसमें आपकी फोर्टी नाइन थाउजेंड से fifty thousand per month salary है। उसके बाद असिस्टेंट जनरल मैनेजर की है, इसके लिए भी same salary sixty three thousand eight hundred forty per month. उसके बाद क्रेडिट एनालिस्ट के लिए seventy eight thousand two hundred thirty आपकी यहाँ पे सैलरी है, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग आप अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ी आप, आप नोटिफिकेशन में अपने अकॉर्डिंग चेक कर लेना पोस्ट वाइज, ठीक है। सिलेक्शन की यहाँ बात करें, इसमें आपका कोई एग्जाम नहीं है, ठीक है। सीधा इंटरव्यू पे इन्होंने बुला लिया है आपको, वॉक इन इंटरव्यू पे, उसके बेसिस पे यहाँ पे सिलेक्शन एंड ज्वाइनिंग है। Age limit minimum as per norms है, मैक्सिमम सिक्सटी के अराउंड भी है, तब भी आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं इन वैकेंसीज में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अगर बात करें, अप्लाई आपको सिर्फ ऑनलाइन ही करना है। ग्रेजुएट कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल है और इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट में आपको रिक्वायर्ड लिंक मिल जाएंगे, वहाँ क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं। ये तो है पहला नोटिफिकेशन। अब बात करते हैं सेकंड नोटिफिकेशन के बारे में, जो कि इंडिया पोस्ट का है, ठीक है। मोस्ट अवेटेड नोटिफिकेशन था। ऑल इंडिया से आप अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं पोस्ट ऑफिस की वैकेंसीज के लिए। ये भी मेल फीमेल दोनों की वैकेंसीज है। ऑल इंडिया इसके लिए भी जॉब लोकेशन है। ये भी सेंट्रल गवर्नमेंट का ही डिपार्टमेंट है, ठीक है। एटीन थाउजेंड से एटी वन थाउजेंड तक आपकी यहाँ सैलरी है। टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा मौका है आपके पास। नेक्स्ट अगर बात करें, इसमें वैकेंसीज देखिए कौन कौन सी है। बेसिकली यहाँ तीन टाइप की वैकेंसी है। पहली मेल गार्ड की, second postman, third multitasking staff की। मेल गार्ड के लिए यहाँ पे आपकी लेवल फोर के अकॉर्डिंग सैलरी है, जो कि आपकी twenty five thousand five hundred से eighty one thousand one hundred. Postman के लिए आपकी लेवल थ्री के अकॉर्डिंग twenty one thousand seven hundred से sixty nine thousand one hundred है। अब मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए एटीन थाउजेंड से fifty six thousand nine hundred तक आपकी यहाँ सैलरी है, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर यहाँ पे बात करें पोस्ट वाइज क्या क्या एलिजिबिलिटी है, तो सबसे पहले जो पोस्ट है मेल गार्ड की, इसके लिए देखिए ट्वेल्थ ग्रेजुएट दोनों अप्लाई कर सकते हैं। पोस्टमैन के लिए भी सेम इसी तरीके से ट्वेल्थ ग्रेजुएट दोनों अप्लाई कर सकते हैं। मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएट तीनों यहाँ पे एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा मौका है आपके पास इन वैकेंसीज के लिए भी। एज लिमिट इसके लिए मिनिमम 18 मैक्सिमम 27 प्लस रिलैक्सेशन है, जहाँ पे ओबीसी को तीन साल का, एससी एसटी को पाँच साल का है, पीडब्ल्यूडी अनरिजर्व्ड के लिए दस साल का, पीडब्ल्यूडी ओबीसी के लिए तेरह साल का, पीडब्ल्यूडी एससी एसटी के लिए पंद्रह साल का रिलैक्सेशन है, ठीक है। इधर आपको स्टेप बाय स्टेप अप्लाई की वीडियो मिल जाती है, लास्ट में लिंक मिल जाएंगे अप्लाई करने के लिए। अब चलते हैं नेक्स्ट नोटिफिकेशन पे। नेक्स्ट नोटिफिकेशन आपका आ गया है, वो आपका सीधा रिलीज किया गया है एसएससी की तरफ से, बिल्कुल नया नोटिफिकेशन है। एसएससी मतलब स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से नोटिफिकेशन है। जॉब लोकेशन इसके लिए भी आपके अक्रॉस इंडिया है, अलग अलग सैलरी आपकी यहाँ पे रह रही है, ठीक है। यहाँ पे भी ऑल इंडिया आपकी जॉब लोकेशन ही रहेगी, तो हर कोई आप में से यहाँ पे इन वैकेंसीज में एलिजिबल है और अप्लाई कर सकता है। नेक्स्ट अगर यहाँ पे बात करें इसमें वैकेंसी कौन कौन सी है, सबसे पहले जो यहाँ पे पोस्ट है लैब असिस्टेंट ग्रेड थ्री की वैकेंसीज है, टेक्निकल ऑपरेटर स्टोर कीपर, जूनियर इंजीनियर, ठीक है, scientific assistant, field assistant, technical officer, technical superintendent की वैकेंसीज है यहाँ पे। उसके बाद नेक्स्ट अगर यहाँ पे हम बात करें टेक्सटाइल डिज़ाइनर की वैकेंसीज है, साइंटिफिक असिस्टेंट की है, क्लर्क की वैकेंसीज है और असिस्टेंट की वैकेंसीज का ये नोटिफिकेशन है, जहाँ पे यहाँ पे हर कोई अप्लाई कर सकता है। Tenth pass, twelfth pass, graduate apply कर सकते हैं, फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है इन वैकेंसीज में आपकी सिलेक्शन कैसे होने वाली है। तो देखिए इन वैकेंसीज में आपका सबसे पहले सीबीटी एग्जाम होगा, मतलब आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। उसके बाद यहाँ पे स्किल टेस्ट हो सकता है अगर किसी पोस्ट के लिए रिक्वायर्ड होगा, अदरवाइज सीधा आपका फिजिकल टेस्ट होगा, मेडिकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी, उसके बेसिस पे फाइनल सिलेक्शन आपकी होने वाली है। अप्लाई मोड सिर्फ ऑनलाइन है, यहाँ पे क्लियरली यहाँ पे इन्होंने लिखा भी हुआ, ठीक है। सैलरी यहाँ पे अलग अलग है। 90 मिनट्स का टाइम आपके पास होगा एग्जाम को अटेम्प्ट करने के लिए, जहाँ पे देखिए जनरल इंटेलिजेंस, अवेयरनेस, एप्टीट्यूड, ठीक है, और इंग्लिश लैंग्वेज से रिलेटेड आपके क्वेश्चन यहाँ पे रहेंगे 200 क्वेश्चन, ठीक है। उसके बाद फ़ी के बारे में बात करें, यहाँ पे देखिए फ़ी जो है आपकी है ना, ये मेल कैंडिडेट मतलब जनरल ओबीसी के मेल कैंडिडेट के लिए 100 है, फीमेल कैंडिडेट के लिए कोई फ़ी नहीं है, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से हैं। S C, S T and others के लिए भी कोई फ़ी नहीं है। पेमेंट मोड ऑनलाइन है, जो कि मैंने आपको बताया सिर्फ मेल कैंडिडेट के लिए है, रिजर्व के, अनरिजर्व के लिए, ठीक है। Age limit minimum 18, maximum 30 plus relaxation है। इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप समझाया अप्लाई कैसे करना है। रिक्वायर्ड लिंक में आपको मिल जाएंगे, पहला लिंक अप्लाई का, सेकंड नोटिफिकेशन का। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट नोटिफिकेशन के बारे में। नेक्स्ट नोटिफिकेशन आ गया है, बिल्कुल नया नोटिफिकेशन आपका इंडियन आर्मी की तरफ से। इंडियन आर्मी की तरफ से ये जो नोटिफिकेशन है ऑनलाइन अप्लाई करना है, मेल फीमेल दोनों के लिए यहाँ पे वैकेंसीज है, ठीक है। सैलरी आप यहाँ देखिए 30,000 से 40,000 तक आपकी यहाँ सैलरी है। नेक्स्ट यहाँ बात करें आपकी कौन कौन सी वैकेंसी यहाँ आउट हुई है, तो सबसे पहले है आपकी जनरल ड्यूटी के लिए टेंथ पास, क्लर्क या फिर स्टोर कीपर की बात करें ट्वेल्थ पास, ट्रेड्समैन के लिए एट्थ टेंथ तो अप्लाई कर सकते हैं, टेक्निकल के लिए ट्वेल्थ पास, ठीक है। तो यहाँ पे basically eighth tenth twelfth even graduate चाहते हैं वो भी यहाँ पे अप्लाई कर सकती हैं। परमानेंटली यहाँ पे ये वैकेंसीज है, हर कोई अप्लाई आप में से यहाँ कर सकता है, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करें एप्लीकेशन फ़ी यहाँ डिस्क्राइब नहीं किया किसी भी कैटेगरी के लिए, तो आप उसको नील कंसीडर कर सकते हैं। इसमें देखिए आपका रिटन एग्जाम हो रहा है, फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा, मेडिकल होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी। पहला स्टेप इसमें भी आपका रिटन एग्जाम का ही है, उसके बाद आप फिजिकल के लिए तैयारी है, ठीक है, मेडिकल होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, आपको फाइनल सिलेक्शन मिल जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम बात करें एज लिमिट के बारे में, आपकी एज मिनिमम 17 एंड हाफ है, ठीक है, अप्लाई कीजिए। तो यहाँ मैक्सिमम 21 है।
एज रिलैक्सेशन यहाँ पे आपको मिल सकता है एज पर नॉर्म्स, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। टाइप ऑफ जॉब आपकी डिफेंस जॉब है। एलिजिबिलिटी मैंने आपको ऑलरेडी बता दी है, eighth tenth twelfth graduate even post graduate भी अप्लाई कर सकते हैं। जॉब लोकेशन अक्रॉस इंडिया है। लेटेस्ट वैकेंसीज के लिए ये हमारी साइट को गूगल पे टाइप करना, पहले नंबर पे मिल जाएगी। उसके बाद लास्ट में आपको लिंक मिल जाएंगे। ये पहला अप्लाई का है, सेकंड नोटिफिकेशन PDF का, क्लिक करेंगे नोटिफिकेशन PDF आपके सामने ओपन हो जाएगी। इसके अलावा जो वैकेंसीज आई हैं वो आप यहाँ चेक कर सकते हैं। ये तो है आपका इंडियन आर्मी का नोटिफिकेशन। अब बात करते हैं नेक्स्ट नोटिफिकेशन के बारे में। ये जो नोटिफिकेशन आ चुका है ये आपके क्लर्क की लेटेस्ट वैकेंसीज का है, मेल फीमेल दोनों के लिए है। अप्लाई मोड ऑनलाइन है, all India male and female यहाँ एलिजिबल और अप्लाई कर सकते हैं। बिल्कुल नया नोटिफिकेशन आया है, आप हर कोई आप में से अप्लाई यहाँ कर सकता है। तो नेक्स्ट अगर यहाँ पे बात करें अदर रिक्वायरमेंट्स के बारे में, वैकेंसी कौन कौन सी है, तो यहाँ पे देखिए जूनियर असिस्टेंट एंड क्लर्क की वैकेंसीज है, 4197 वैकेंसीज टोटल यहाँ आउट हुई हैं। इसके लिए सीधा इन्होंने यहाँ मेंशन किया कि आप ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। यहाँ सिलेक्शन के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपका सबसे पहले यहाँ पे देखिए आपका रिटन एग्जाम हो रहा है, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, उसके बेसिस पे आपके यहाँ सिलेक्शन एंड ज्वाइनिंग है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, उसी के बेसिस पे आपको सिलेक्शन मिलने वाली है। उसके बाद यहाँ पे इसके अलावा जो वैकेंसीज आई है, जैसे जो प्राइवेट वैकेंसीज है, रिलायंस जियो, स्पोर्ट किंग, ठीक है, सुपरवाइजर की वैकेंसीज है, जियो पे, वर्क फ्रॉम होम, ये सारे लिंक आपको इधर मिल जाएंगे। यहाँ क्लिक करके आप इसके अलावा जो वैकेंसी आई है इसको आप चेक करके अप्लाई कर सकते हैं। तो जिसके लिए भी आप एलिजिबल है आप यहाँ पे भी अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट अगर एप्लीकेशन फ़ी के बारे में बात करें, अनरिजर्व के लिए 600 है, मतलब जनरल या ओबीसी के लिए 600 एप्लीकेशन की फ़ी है, एससी एसटी के लिए 400 है और जनरल ओबीसी के साथ साथ अदर स्टेट के कैंडिडेट के लिए भी 600 एप्लीकेशन की फ़ी है। नेक्स्ट अगर यहाँ बात करें इन वैकेंसीज में अप्लाई कैसे करना है और क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है, क्या एज लिमिट है, तो इसके लिए मिनिमम आपकी एज 18 है, अप्लाई कीजिए। मैक्सिमम 40 है तो आप अप्लाई कर सकते हैं अनरिजर्व, ठीक है। और रिजर्व के लिए यहाँ रिलैक्सेशन डेफिनेटली है, ओबीसी के लिए 3 साल का, एससी एसटी को 5 साल का, अदर्स को एज पर नॉर्म्स मिलने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ बात करें एलिजिबिलिटी के बारे में, तो इन वैकेंसीज में ट्वेल्थ पास ग्रेजुएट, देखिए दोनों यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई सिर्फ ऑनलाइन करना है। लास्ट में आपको लिंक मिल जाएंगे, ये पहला अप्लाई वाला लिंक है, सेकंड आपको नोटिफिकेशन PDF का मिल जाएगा, थर्ड आपको जो इसके अलावा वैकेंसीज आई है उसका लिंक आपको मिल जाएगा, जिसके लिए आप एलिजिबल है अप्लाई जरूर कर लेना, ठीक है। अब ये जो ट्वेल्थ पास ग्रेजुएट के क्लर्क की पोजीशन की वैकेंसीज है इसमें तो जरूर अप्लाई करना, क्योंकि आप में से हर कोई अप्लाई यहाँ कर सकता है, ठीक है। इसके अलावा मैंने आपको बताया दो लेटेस्ट नोटिफिकेशन आया, वो वीडियोस हमारे second YouTube channel Meet Sharma channel पे आएंगी, उसको जाके जरूर सब्सक्राइब कर लेना ताकि कोई भी अपॉर्चुनिटी आपके हाथ से मिस ना हो। और आज हमने इस वीडियो में लेटेस्ट जो नोटिफिकेशन डिस्कस की है 5 टू 6 अलग अलग गवर्नमेंट डिपार्टमेंट की डिस्कस की है, जिन भी वैकेंसीज के लिए आप एलिजिबल हैं, अप्लाई आपको इन वैकेंसीज के लिए ज़रूर से कर लेना है। ये सारे के सारे अप्लाई करने के लिंक आपको हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएंगे, W W W dot Clori dot com. Link उसका डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, गूगल पे टाइप करना, पहले नंबर पे साइट मिल जाएगी। जितनी भी रिसेंटली वैकेंसी आई है आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इवन जो मैंने नोटिफिकेशन आपको बताए हैं वन बाय वन, उसके लिए भी आप जाके अभी इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बाकी आपकी कोई भी क्वेरी है किसी भी नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग, चाहे इन वैकेंसीज के रिगार्डिंग हो चाहे किसी अदर, तो आप कमेंट जरूर करना, हमारी टीम बैठी है, डेफिनेटली आपको हेल्प मिलेगी। इंस्टाग्राम फेसबुक पेज पे फॉलो रखना, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। टेलीग्राम ग्रुप को तो अभी जाके ज्वाइन करें ना, कोई भी लेटेस्ट अपडेट आता है, चाहे कोई वैकेंसीज का हो, एग्जाम डेट, रिजल्ट से रिलेटेड हो, उसकी इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाती है, तो उसको भी जाके ज्वाइन करना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। बाकी देखिए, अगर आप हमारे channel technical government job all over India पे पहली बार विजिट करें हमारे चैनल पे, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना। चलिए आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट अपडेट में मिलेंगे नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thanks for watching.